नमस्कार, मैं राजा कुमार स्वागत करता हूं आपके अपने भाई यूट्यूब चैनल PREDICTION Raja में। दोस्तों यहां पे हम बात करने वाले हैं एक और धमाकेदार मुकाबला जो कि खेला जाएगा इंडिया वर्सेस पाकिस्तान। इससे बड़ा मुकाबला हम उम्मीद करके नहीं चल सकते हैं और इस मैच को लेकर हम डिटेल्स में देखेंगे, परखेंगे, फिर हम बात करेंगे अपनी फैंटेसी टीम को लेके। भाई साहब एशिया कप को लेकर बता दूं तो हमने लगभग यहाँ पे लास्ट के 6-7 मुकाबले में एक भी मुकाबले हमने हारे नहीं है। एशिया कप में हमारा चल रहा है 100% विनिंग रेट, चाहे वो शुभम गिल कैप्टन हो और रोहित शर्मा वीसी हो नेपाल वाले मैच में, या फिर लास्ट वाले मैच में हमारे कैप्टन हो इमामुल हक, या फिर इससे पहले हमारे कैप्टन थे मेहदी हसन मिराज, जहां पे उन्होंने सेंचुरी प्लस एक विकेट लिया हुआ था। इस मैच में कौन होंगे हमारे लिए पॉकेट रॉकेट साबित, A to Z हम इस वीडियो में डिटेल्स में बात करेंगे। ध्यान रखिएगा, बिना किसी पार्ट को स्किप किए आपको पूरा वीडियो देख लेना है अगर आप GL mini GL में अच्छा रैंक लाना चाहते हो तो। हम जिस मैच को लेकर बात कर रहे हैं वो खेला जाएगा आर प्रेमदासा स्टेडियम कोलंबो में, जो कि एक स्पिन वेन्यू विकेट होता है। मैच टाइमिंग को लेकर बात कर लेंगे तो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के अनुसार मुकाबला खेला जाएगा शाम के 3 बजे। और दोस्तों फाइनल टीम के लिए आपको मेरा टेलीग्राम चैनल से जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि आफ्टर टॉस फर्दर अपडेट जो भी आएंगे, playing 11, pitch report, A to Z चीजें और साथ में फाइनल टीम्स, गिव अवेज वगैरह भी आपको टेलीग्राम चैनल पर देखने को मिल जाएंगे। तो कुछ नहीं करना, आपको जाना है फटाफट टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन कर लेना है। कैसे ज्वाइन करना है, आपको इसी वीडियो के चले जाना है डिस्क्रिप्शन में। यहां पे जाने के बाद आपको दिखेगा, यहाँ पे लिंक दिखेगा टेलीग्राम का, इसके ऊपर क्लिक कीजिए और सीधा सेलेक्ट कर जाइए टेलीग्राम चैनल के ऊपर। या फिर आप ऐसा भी कर सकते हो, आप जाओगे अभी जो वीडियो देख रहे हो उसके कमेंट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन में जाने के बाद आपको सबसे टॉप कमेंट में देखने को मिलेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक कीजिए और सीधा सेलेक्ट कर जाइए टेलीग्राम चैनल के ऊपर। आफ्टर टॉस जो भी अपडेट्स आएंगे, फाइनल टीम आएंगे, टेलीग्राम चैनल पे आपको देखने को मिल जाएगा। और उसके बाद दोस्तों आने वाले और भी ढेर सारे मुकाबले हैं, लेकिन इससे छोटे इससे बड़े भी 14 अक्टूबर को इंडिया वर्सेस पाकिस्तान का सब मुकाबले का अगर आपको वीडियो चाहिए, फाइनल टीम्स वगैरह अपडेट्स चाहिए तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो भाई। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने से ये बेनिफिट होगा, जैसे मैं वीडियो दूंगा सबसे पहले आप देखोगे और आप जैसे ही देखोगे जीएल की तैयारी सबसे पहले आप शुरू कर दोगे और साथ में बड़े बड़े गिव अवेज भी आते रहते हैं। तो जब आपके पास वीडियो का नोटिफिकेशन जाएगा तभी तो आप गिव अवे जीतोगे, ग्रैंड लीग जीतोगे। तो सब्सक्राइब करके आप रख लीजिए। और दोस्तों शानदार से चल रहे हैं हमारा एक लीडर बोर्ड कहाँ पे भाई साहब, लीग 11 के ऊपर। ध्यान से सुनिएगा इस बात को, लीग 11 पे राजा 11 जो हमारे कोड से डाउनलोड किए हुए हैं लीग 11 को, उनके लिए एक शानदार सा ऑफर चल रहे हैं एशिया कप में। जो भी हमारे फैमिली से, पीआर फैमिली से सबसे अधिक इन्वेस्टमेंट करेंगे एशिया कप में, उनको 25,000 रुपीज रियल कैश मिलेंगे फाइनल के बाद। और यही नहीं, किसी एक मुकाबला में जो धमाकेदार होगा वर्ल्ड कप का मुकाबला, उसमें आप और हम 7 स्टेडियम में बैठ के मुकाबला देखेंगे, वो भी हॉस्पिटलिटी टिकट, कोई नॉर्मल टिकट नहीं, जहां से आप समझ सकते हो कि उससे बेहतरीन सीट का आप उम्मीद ही नहीं कर सकते हो कि स्टेडियम के अंदर आपके आने जाने, खाने पीने सब कुछ का बंदोबस्त मेरे तरफ से होगा। साथ में मुकाबला देखेंगे। उसके लिए आपको करना क्या होगा, लीग 11 को पहले डाउनलोड कर लेना होगा। अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया तो आप जाइएगा टेलीग्राम पे, सबसे टॉप जो आपको दिखेगा पिंड मैसेज सबसे ऊपर, वहां पे आपको दिख जाएगा मेरा लीग 11 का लिंक, मेरा नहीं, लीग 11 का लिंक दिख जाएगा, उसके ऊपर क्लिक कीजिए और फटाफट आप जो है डाउनलोड करके खेलना स्टार्ट कर दीजिए, इन्वेस्टमेंट कीजिए। साथ में आपको यहाँ तो अभी 25,000 दिख रहे हैं, सामने जो आ रहे हैं ना टूर्नामेंट वर्ल्ड कप, कुछ मेगा वहां पे होने वाला है आप लोगों के लिए। जबकि ये 25,000 ही मत सोचो, आपके आने जाने टिकट के चार्जेस पड़ जाएंगे तकरीबन 40,000 के आसपास, फिर आपके आने जाने सब कुछ को मैनेज करने में 20 से 25-30 हज़ार बीच पड़ जाएंगे, लगभग लाखों रुपीज़ की खर्च होने वाली है। बट कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग PR family का सपोर्ट रहा, वर्ल्ड कप में 5 लाख रुपीज़ तक का लीडर बोर्ड आने वाला है लीग 11 पे। वो कंपनी की तरफ से नहीं, Prediction Raja भाई आपके लिए लेके आएगा, जैसे अभी लेके आया है। अब बात आती है कि इस वीडियो में हम किन किन टॉपिक्स के लेकर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे match details, pitch report, last match, player stats, venue stats, head to head record, recent match देखेंगे। उसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे स्मॉल लीग के साथ साथ ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन को लेके, जो आपको ना सिर्फ स्मॉल लीग में मदद करेंगे जबकि जीएल में भी आप अच्छा खासा रैंक ला लोगे अगर इस वीडियो के सारी बातों को आप यूज करते हो तो। अब अगर हम बात करेंगे यहाँ पे पिच रिपोर्ट क्या है भाई साहब, तो मुकाबला में अगर आप देखोगे ये जो मुकाबला खेला जाएगा ना RPM दशा स्टेडियम कोलंबो में, यहाँ पे एवरेज स्कोर आता है 250 से 260 के बीच में, हाईएस्ट है 375, लोएस्ट है 86 और ये पिच स्पिनर्स के मुताबिक होता है। ध्यान रखिएगा, अगर यहाँ पे हम बात करें वेन्यू स्टैट्स को लेकर, टोटल मुकाबला खेला गया 129, जहां पे बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम जीती है 75, बैटिंग सेकंड करने वाली टीम जीती है 54। ओडीआई स्कोरिंग पैटर्न को लेकर बात कर लेंगे तो 200 से ऊपर 200 से नीचे बने 21 दफा, फिर 200 से लेकर 249 के बीच बने 51 दफा, 250 से लेकर 299 के बीच में बने 36 दफा और एबव यहाँ पे 300 बने 21 दफा। ध्यान रखिएगा, ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ वो जो मुकाबले खेले जाएंगे पाक वर्सेज या पाक नहीं श्रीलंका वर्सेज बांग्लादेश, उस मैच से पहले मैं ये वीडियो बना रहा हूं, तो ये जो डाटा है वो उस मैच से पहले तक के हैं, ठीक है। अब अगर हम बात करेंगे रिसेंट मैच को लेकर, तो इस वेन्यू के ऊपर 26 अगस्त 2023 को लास्ट मुकाबला खेला गया था, जहां पे पाकिस्तान बोर्ड पे लगाए थे 268 रन 8 विकेट के नुकसान पे। जवाब में अफगानिस्तान की टीम 209 पे सिमट गई थी। फर्स्ट इनिंग पेसर्स को मिले थे 5 विकेट और स्पिनर्स को मिले थे 2 विकेट। सेकेंड इनिंग में पेसर्स को मिले थे 4 विकेट, स्पिनर्स ले गए थे 6 विकेट। 24 जून 2022 को एक मुकाबला और खेला गया था, जहां पे लंका की टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए बोर्ड पे लगाए थे 160, ऑस्ट्रेलिया आराम से चेज डाउन कर ली थी। First inning pacers 5 wicket, spinner 3 wicket. Second inning spinner को मिला था 5 विकेट, पेसर्स को मिला था 1 विकेट। 21 जून 2022 श्रीलंका वर्सेज यहाँ पे देखोगे ऑस्ट्रेलिया, श्रीलंका पहले बल्लेबाजी करते हुए बोर्ड पे लगाए थे 258, ऑस्ट्रेलिया लगाए थे 254। फर्स्ट इनिंग पेसर्स को 4 विकेट, स्पिनर्स को 3 विकेट। सेकंड इनिंग पेसर्स को 3 विकेट, स्पिनर को 7 विकेट। जान सकते हो भाई स्पिनर्स यहाँ पे कितने कारगर साबित हो रहे हैं। अगर हम बात करेंगे पेस वर्सेस स्पिन लास्ट के 5 ओडीआई मैच जो इस वेन्यू के ऊपर खेले गए हैं, पेसर्स को मिले 29 विकेट, स्पिनर को मिले 48 विकेट, मतलब 1.5 गुना ज्यादा आप कह सकते हो। लाजवाब यहाँ पे स्पिनर्स काम करते हैं, स्पिनर को आपको अपनी टीम से ड्रॉप कतई नहीं करना है। अब आइए हम बात करते हैं हेड टू हेड मैच को लेकर। दोनों टीम के बीच में 133 दफा मुकाबले हुए, जहां पे 55 मुकाबला जीती है इंडिया की टीम, 73 मुकाबला जीती है पाकिस्तान की टीम। लेकिन दोस्तों इस स्टेट्स को आपको यहां पे ध्यान नहीं देना है, बड़े मैच के बाजीगर है इंडिया की टीम।
अगर हम बात करेंगे लास्ट 5 ओडीआई मैच को लेकर इंडिया का, तो win no result win loss win. और अगर हम बात करेंगे पाकिस्तान का, win no result win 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 करके आ रही है, ध्यान रखिएगा। पाकिस्तान का टीम अगर आप देखोगे ना, इनकी पेस ट्रायो जो है नसीम शाह, फिर हारिस रऊफ और आपको दिख जाएंगे शाहीन शाह अफरीदी। अगर इस ट्रायो से इंडिया की टीम बच जाती है तो फिर इंडिया जीत सकती है मैच, क्योंकि इंडिया को चाहिए कि टॉप के जो 4 बल्लेबाज होंगे उसमें स्पेशली मैं 3 बोलूंगा, गिल, रोहित शर्मा और विराट कोहली। इन 3 में से किसी एक का सेंचुरी लगना ही चाहिए, तभी इंडिया मैच में अच्छा खासा स्कोर कर सकता है। अब भाई हम बात करते हैं पाकिस्तान का possible playing 11 with batting order. आपको दिख जाएंगे फखर जमान, इमामुल हक, बाबर आजम। इमामुल हक भाई सब लास्ट मैच में हमारे कैप्टन थे, 78 किए हुए थे। रिजवान, आगा सलमान, इफ्तिखार अहमद, शादाब खान, फहीम अशरफ, शाहीन शाह अफरीदी, नसीम शाह और हारिस रऊफ। एक गेंदबाज का मैं यहाँ पे नाम आपको दे दूँ, किसका नाम, मोहम्मद नवाज का। भाई साहब उसका स्टेट्स इंडिया के साथ अच्छा रहता है, बैटिंग से भी कंट्रीब्यूशन देगा और विराट कोहली के लिए सिरदर्द बन जाएंगे लेफ्ट आर्म स्पिनर, उनके सामने वो स्ट्रगल करते हैं, सेम स्ट्रगल करते हैं कौन, ईशान किशन। पिछले मैच में अच्छा खेल बैठे थे ईशान किशन, लेकिन उनको स्ट्रगल करवा सकते हैं मोहम्मद नवाज। तो टीम हो सकता है नवाज को खिलवा सकता है फहीम अशरफ के जगह पे। गेंदबाजी को लेकर बात कर लेंगे, 10 over Haris Rauf, 10 over Naseem Shah, 10 over Shaheen Afridi और 10 ओवर शादाब खान, अप्रोक्सीमेट 40 यहाँ से हो गया। 6 से 8 ओवर यहाँ पे जाएंगे फहीम अशरफ खाते में, 1 से 2 आगा सलमान और 2 से 3 ओवर डाल सकते हैं इफ्तिखार अहमद। अब भाई हम प्लेयर स्टैट्स को लेकर बात कर लेते हैं। फखर जमान देखिए 4 मुकाबला हेड टू हेड 207 रन, 52 का एवरेज है, लेकिन दुनिया इग्नोर करेंगी, आप इनको बैक कर सकते हो, जहां पे I think एक सेंचुरी भी है। वैल्यू पे बात कर लेंगे, एक मैच में 27 रन, ओडीआई में 47 का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म अच्छा नहीं है, लेकिन दोस्तों इसको छोड़ दोगे तो ये इनका कैबिनेट सेक्शन जो है ना वो तगड़ा है। 20 do not bat, 14 27 30। फिर आ जाएंगे इमामुल हक, हेड टू हेड काफी बुरा, काफी काफी बुरा, लेकिन इसके बाद बेहतरीन सब कुछ है। वेन्यू भी अच्छा नहीं है, लेकिन ओडीआई में 51 का एवरेज है। Recent form 78, do not bat 5 13 91। फिर आपको दिखेंगे बाबर आजम, एक टीम जिसके साथ ये काफी स्ट्रगल करते हैं, नाम है इंडिया। 5 मैच में 32 का एवरेज है, वेन्यू पे एक मैच में 60 रन, ओडीआई में 60 का average, recent 17, do not bat 151 60 53। Rizwan venue पे देखोगे तो 2 मैच में 102 रन किए, ओडीआई के 63 मैच में 36 का एवरेज है, रिसेंट 63, do not bat 44 67 2 21 किए हुए हैं। फिर आपको दिख जाएंगे आगा सलमान, काफी टैलेंटेड बल्लेबाज, ओडीआई में इनका 40 का एवरेज है, 4 विकेट भी लिए। रिसेंटली 12 पे नवाज, 0 विकेट 0 विकेट 5 38 रन की विकेट 14 रन। इफ्तिखार अहमद अगर ओडीआई में देखोगे 50 का एवरेज है, 9 विकेट भी है। रिसेंटली देखोगे 1 wicket, do not bat 109 run, 17 0 wicket और 30 रन। फिर आपको दिखेंगे शादाब खान, हाईली टैलेंटेड आप कह सकते हो पैकेज, हेड टू हेड 3 match में 3 विकेट, वेन्यू पे एक मैच में 3 रन 3 विकेट, ओडीआई में 91 मैच 25 का average 81 wicket, recent form 0 wicket 0 wicket 4 wicket 3 run 3 wicket 48 run 0 wicket. फिर आपको दिखेंगे अशरफ साहब, ओडीआई के 33 मैच में इनका 26 विकेट है। रिसेंट फॉर्म देखोगे 2 wicket 2 wicket 1 wicket 1 wicket 2 wicket 1 wicket. Head to head में भी इन्होंने एक मैच में 1 विकेट लिए, वेन्यू पे एक मैच में 2 विकेट लिए हुए हैं। फिर आपको दिखेंगे शाहीन शाह अफरीदी, भाई टीम कोई भी हो स्पेशली इंडिया के साथ तो ये आग लगा देते हैं। 3 मैच 10 विकेट, वेन्यू पे एक मैच में 2 विकेट, ओडीआई के 41 मैच में 82 wicket, recent form 1 wicket 4 wicket 2 wicket 2 wicket 2 wicket. Naseem Shah head to head एक मैच में 3 विकेट, वेन्यू पे नहीं खेले मुकाबला, मेंशन नहीं है यहाँ पे।
ओडीआई पे 13 मैच में 32 wicket, 13 match 32 wicket, almost 2.5 wicket प्रत्येक match. Recently 3 wicket, 3 wicket, 1 wicket, 1 wicket, 2 wicket, wicketless नहीं जा रहे हैं और इंडिया को काफी स्ट्रगल करवाएंगे ये नसीम शाह, ध्यान रखिएगा आप। फिर आपको दिख जाएंगे Haris Rauf, head to head एक मैच 3 विकेट, वेन्यू पे 26 match 49 wicket, recent 4 wicket, 3 wicket, 2 wicket, 0 wicket, 5 wicket. Bench पे रहेंगे हारिस, नवाज, अब्दुल्ला शफीक, यूमीर और मोहम्मद वसीम जूनियर। ध्यान रखिएगा, बहुत सारे लोग बोलेंगे कि पाकिस्तान का टीम यहाँ पे फेवरेट रहने वाली है, लेकिन आप ये मान के मत चलना, हमारी इंडिया की टीम जीतेंगी तो जीतेंगी। और दोस्तों अगर हम बात करेंगे स्टार्टिंग ओवर्स को लेकर, आपको दिख जाएंगे Shaheen Shah Afridi, Haris Rauf, Naseem Shah. Death overs को लेकर बात कर लेंगे शाहीन शाह अफरीदी, हारिस रऊफ और नसीम शाह। अब दोस्तों इंडिया का प्लेइंग 11 से पहले हम बात कर लेते हैं बिल्कुल जो फ्री गिव अवे चल रहा है पीआर फैमिली के लिए, वो क्या है। आपको कमेंट सेक्शन में जाने और बताने हैं कि एशिया कप 2023 के चैंपियन कौन सी टीम होंगी। आप लोगों में से किसी दो लकी भाई को मिलने वाले 5-5 हजार रुपीज का बिल्कुल रियल कैश आपको मिल जाएंगे फोन पे, पेटीएम, गूगल पे, जो भी यूज करते हो उसके थ्रू। ध्यान रखिएगा, अगर आप वीडियो कंप्लीट देखते हो बिना किसी पार्ट को स्किप किए हुए, उसके बाद ही आप विनर हो गए। और आपने अगर इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो फिर दिक्कतें आपके लिए। एशिया कप के वीडियो को लाइक करना ही होगा और यूट्यूब चैनल को बाय मिस्टेक से अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, आपका 5000 आपके लिए इंतजार कर रहा है। बात करेंगे इंडिया का possible playing 11 with batting order. Rohit Sharma, Shubman Gill, Virat Kohli, Shreyas Iyer, Hardik Pandya, Ishan Tamdar, Kishan Jadeja, Kuldeep Yadav, Shardul Thakur, Mohammed Shami और सिराज। गेंदबाजी को लेकर बात कर लेंगे सिराज, शमी, कुलदीप, जडेजा 10-10 डालेंगे। अप्रोक्सीमेट इनका जो है मान के चलो कि 40 आना ही है, किसी का एक आध ओवर कट जाए तो कट जाए। बाकी शार्दुल ठाकुर और हार्दिक पांड्या मिलकर डालेंगे 10 से 12 ओवर, 13 ओवर, अगर इनमें से किसी का दिन बुरा होता है तो। अब आइए हम बात करते हैं सबसे पहले रोहित सुपरहिट शर्मा को लेकर। हेड टू हेड के 17 मुकाबला में 51 का एवरेज है, वेन्यू पे 4 मुकाबला में 124 रन है, ओडीआई के 245 मुकाबला में 48 का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म 74 पे नवाज 11, 12, 30, 13। हेड टू हेड में शुभम गिल का स्टेट्स अच्छा नहीं है। ओडीआई में देखोगे 62 का एवरेज है, रिसेंट फॉर्म 67, 10, 85, 34, 7, 37। फिर आपको दिख जाएंगे किंग कोहली, वह ध्यान रखिएगा हेड टू हेड 14 मैच में 47 का एवरेज है। वेन्यू के ऊपर ध्यान रखना, इससे बेहतरीन आपको स्टेट्स कहीं और नहीं मिलेगा भाई साहब। 4 मैच में 407 रन ओडीआई में, 276 मैच में 58 का एवरेज, ध्यान रखिएगा वेन्यू विराट कोहली का लाजवाब है। Recent form do not bat 4, 54 do not bat 31। Shreyas Iyer ODI के अच्छे प्लेयर माने जाते हैं, recent form do not bat 14, 38 पर 2 विकेट, 28 और 28 किए हुए हैं। फिर आपको दिख जाएंगे हार्दिक पांड्या, ओडीआई में अगर इनको लेकर बात कर लेंगे 33 का एवरेज, 73 विकेट है। हेड टू हेड 5 मैच में 51 का एवरेज, 5 विकेट है। पाकिस्तान को बहुत प्यार से मारते हैं। वेन्यू पे बात कर लोगे 4 मैच में 38 रन, 4 विकेट है। फिर अगर रिसेंट फॉर्म को लेकर बात कर लेंगे 1 wicket, 87, 70 run, 0 wicket, 7 run, 0 wicket, 5 run, 1 wicket. Ishan Kishan आपको दिख जाएंगे। उसके बाद इनका देखिएगा हेड टू हेड 1 मैच 82 run, venue पे 2 मैच में 60 रन, ओडीआई में 18 मैच 49 का एवरेज, बट बैटिंग ऑर्डर नीचे है, ध्यान रखिएगा। रिसेंट फॉर्म Do not bat 82, 77, 55, 52, भाई सब लाजवाब फॉर्म से चल रहे हैं ईशान किशन। फिर आपको दिखेंगे सर रविंद्र जडेजा, इनका देखिएगा हेड टू हेड 10 मैच में 23 का एवरेज है, 10 विकेट है। ओडीआई में इनका देखिएगा 32 का एवरेज है, 194 विकेट है। Recent form 3 wicket, 14 run, 8 run, 0 wicket, 10 run, 0 wicket, 16 run, 3 wicket. Kuldeep Yadav है, लाजवाब स्टैट इनका भी है, बाबर आजम को बहुत ज्यादा पसंद करते हैं। हेड टू हेड 4 मैच में 5 विकेट, ओडीआई के 85 मैच में 141 wicket. Recent form do not ball 2 wicket, 1 wicket, 4 wicket, 3 wicket. फिर आपको दिखेंगे लॉर्ड ठाकुर, शार्दुल ठाकुर को लेकर बात कर लेंगे। हेड टू हेड 1 मैच में 3 रन, ओडीआई के 39 मैच में 58 wicket, recent form 1 wicket, 3 run, 4 wicket, 16 run, 3 wicket, 1 wicket, 0 wicket. ध्यान रखिएगा शार्दुल ठाकुर एक विकेट टेकर गेंदबाज है, प्लस आपको हैंडी कुछ रन भी करके दे सकते हैं। इनके साथ प्लस पॉइंट ये हो जाता है कि अगर मान लो ये 2 विकेट भी ले लिए, 1 विकेट भी ले लिए, इंडिया टीम की टॉप ऑर्डर फ्लॉप गई, कभी भी आके ये 25-35 रन कर सकते हैं। फिर आपको दिखेंगे मोहम्मद शमी साहब, 3 मैच में 5 विकेट इनके पास हैं। ओडीआई के 91 मैच में 163 विकेट है। रिसेंट देखोगे 1 wicket, 0 wicket, 2 wicket, 2 wicket, 1 wicket है। इंडिया पहले बॉलिंग आपके लिए मस्ट पिक वाले प्लेयर हो जाएंगे, सेकंड बॉलिंग में चाहो तो आप ड्रॉप कर सकते हो। फिर आपको दिखेंगे सिराज साहब, ओडीआई के 26 match 46 wicket, recent form 3 wicket, 1 run, 2 wicket, 0 wicket, 3 wicket, 1 wicket और 4 विकेट इनका लाजवाब फॉर्म से चल रहे हैं। मिनी GL में कैप्टन वीसी भी कर सकते हो, लेकिन तब जब इंडिया की पहले बॉलिंग आए। अब बेंच वाले प्लेयर को लेकर बात कर लेंगे, सूर्य कुमार यादव, तिलक वर्मा, प्रसिद्ध कृष्णा, अक्षर पटेल और जसप्रीत बुमराह तो इंजर्ड हैं, तो ये तो खेलेंगे ही नहीं अभी। इनमें से अगर कोई प्लेयर खेल जाते हैं तो आपके सामने स्टेट्स होंगे, उसके अकॉर्डिंग आप बैक करके चल सकते हो। स्टार्टिंग ओवर्स को लेकर बात कर लेंगे, आपको दिख जाएंगे मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज, हार्दिक पांड्या। डेथ ओवर्स को लेकर बात कर लेंगे शमी, शार्दुल और आपको दिखेंगे मोहम्मद सिराज। अब दोस्तों आइए सबसे बड़ी टॉपिक्स, सबसे बड़ी बात, हमारी फैंटेसी की टीम क्या होंगी, कौन होंगे हमारे कैप्टन, कौन होंगे हमारे वीसी। टॉस के बाद जो भी फर्दर अपडेट्स आएंगे मैं आपको टेलीग्राम पे बताऊंगा। अभी के लिए जो मैंने टीम बनाई वो आपके स्क्रीन के सामने है, जहां पे मैंने लिए रिजवान साहब को, फिर मैंने अपने विकेट के पीछे लिए शर्मा जी को, then after king Kohli, Babar Azam, Ravindra Jadeja, Hardik Pandya, Shadab Khan, Shami, Kuldeep Yadav, Siraj और शहंशाह अफरीदी। कैप्टन वीसी को लेकर बात कर ले तो मैं आपको 5 कैप्टन वीसी के नाम बताऊंगा, उसमें से आप किसी 2 को कैप्टन वीसी देके जा सकते हो। मैंने यहाँ पे रोहित शर्मा को कैप्टन दिए, भाई लाजवाब स्टैट्स हैं। फिर मैंने वीसी दिए किंग कोहली का, इनका तो पूछो ही मत, मैं कैप्टन वीसी अपोजिट भी कर सकता हूँ। फिर बाबर आजम को आप लोग कैप्टन वीसी देके जा सकते हो, 3 हो गए। चौथा मैं आपको नाम बताऊंगा शाहीन शाह अफरीदी का नाम, इनको आप लोग कैप्टन वीसी देके जा सकते हो। पांचवा मैं आपको बोलूंगा हार्दिक पांड्या का नाम। ये 5 ऐसे प्लेयर हैं जिसको आप लोग जो मन करे कैप्टन वीसी आप लोग देके जा सकते हो। हम भी फिलहाल जो कैप्टनसी का भार है वो मैंने सौंपे हैं रोहित शर्मा को, वीसी मैंने दिया है किंग कोहली को। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए और समझदारी से मिनी GL जरूर ज्वाइन कीजिए। और कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताइएगा दोस्तों कि क्या लगता है एशिया कप 2023 की चैंपियंस टीम कौन बनने वाली है और आपके अकॉर्डिंग इस मैच में कैप्टन वीसी के बेस्ट प्लेयर कौन रहने वाले हैं। धन्यवाद।